बच्चों की तकलीफ हम नहीं समझेंगे तो कौन समझेगा। और बिल्कुल बच्चों से हम हैं और हमसे बच्चे हैं, ये कहने में मुझे कोई भी गुरेज नहीं है। तो SSC GD के Maths Number kaise badhaye, कैसे अपना स्कोर बढ़ाएं, इस सेशन में आपका स्वागत है। ठीक है, तो सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि आपने किस तरह से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। बहुत सारे बच्चे ऐसे मिल रहे हैं हमें जो कह रहे हैं कि सर मॉक कर रहे हैं मगर नंबर नहीं बढ़ रहे, आता सब है मगर नंबर नहीं बढ़ रहे, टाइम बहुत लग जाता है। तो ये टाइम कैसे सेव करें, टाइम कैसे बचाएं, और जितना कम टाइम में आप क्वेश्चन को करोगे ना उतना आपका दिमाग सुकून में रहेगा, और जितना सुकून में रहेगा उतने कम चांसेस हैं गलत होने के, और जितने कम चांसेस होंगे किसी भी एग्जाम में गलत करने के, गलत होने के, मतलब एक्यूरेसी उतनी अच्छी होगी, और जितनी ज़्यादा एक्यूरेसी आपकी होगी मेरे प्यारे बच्चों, उतना क्लीन क्लियर रिजल्ट आपका रहने वाला है। और तभी पाठशाला कहता है रिजल्ट बोलते हैं, क्योंकि हमें पहले ही दिख रहा होता है कि ये बच्चे का रिजल्ट आ रहा है, और इसी वजह से दिखता है कि कितनी क्लैरिटी उस बच्चे के अंदर है, है ना। तो आपके अंदर भी वो क्लैरिटी आए, क्या आपने करना है, कैसे आपने करना है। CGL, CPO सब एग्जाम में हमने ये, आ, फंडे जो हमारे हैं वो अप्लाई किए, जिस वजह से रिजल्ट आए। तो आप भी ये सब कीजिए, इस तरह से क्वेश्चन कीजिए, आपका भी रिजल्ट आएगा। और मैटर नहीं करता 35 लाख हैं, 10 लाख हैं, 25 लाख हैं, मैटर ये करता है कि कितने लोग अप्रोच से चल रहे हैं, कितने लोगों के पास स्ट्रैटेजी है। इसे इस तरह से समझो कि एक आदमी बिना गन के है और एक आदमी गन के साथ है, तो ज़्यादा चांसेस हैं कि जो आदमी गन के साथ है वो बिना गन वाले आदमी को शूट कर देगा। तो वो वेपन आपको देने जा रहे हैं, वो वेपन आपने संभालना है, उन्हें संभाल के यूज करना है, ऐसे नहीं कहीं भी चला दो। कहाँ चलानी है, कैसे चलानी है, सब मैं बताऊंगा। हमारे साथ इस सेशन में रहिए जिसमें हम 50 पेपर करने वाले हैं, जिसमें से 2 पेपर हम कर चुके हैं और आज है हमारा तीसरा दिन। अभी तक के 2 सेशन बहुत ही प्यारे रहे। कमेंट ज़रूर कीजिए, मोटिवेशन मिलता है, और सेशन देखने के बाद कमेंट कीजिए ताकि हमें ये मालूम चले कि आप देख रहे हैं, आपको कौन सा क्वेश्चन पसंद आया, ये भी ज़रूर कमेंट कीजिए। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, आपने क्या ये क्वेश्चन ऐसे ही किए थे, ये भी कमेंट कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपने इस सेशन में हमेशा करनी है कि जो भी कोई क्वेश्चन आ रहा है तो सबसे पहले आपने खुद से करने की कोशिश करनी है, खुद कीजिए, उसके बाद हम क्या कर रहे हैं ये समझिए, और फिर ये देखिए कि कितना डिफरेंस हम आपकी तैयारी में डालने वाले हैं, कितना डिफरेंस आने वाला है, कितना टाइम आप बचाने वाले हो। अगर आप ये काम कर लेते हो ना तो सिलेक्शन आपका कोई नहीं रोक सकता, समझ रहे हो। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। पहला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा सा लिखा हुआ है, एक घन दिया हुआ है जिसकी भुजा दी हुई है इतनी, और आपसे पूछ रहे हैं उसका कुल सतह क्षेत्रफल बताइए। आपने बोला कुल सतह क्षेत्रफल, टोटल सरफेस एरिया आपसे पूछा जा रहा है तो आपने कहा सिक्स ए स्क्वायर होता है, ए की वैल्यू ये दे दी गई है। मैंने कहा बस इसे कैलकुलेट कर लो, है ना। कई बच्चे इसमें बोलेंगे अरे सर यही तो दिक्कत है, कैलकुलेशन नहीं हो पा रही है, थोड़ा लंबा जा रहा है ये, इतना सा क्वेश्चन था मगर टाइम लेके आया। एक चीज समझो मेरे प्यारे बच्चों, ये जो 75 है ना, अगर ये पॉइंट नहीं होता, भूल जाओ कि पॉइंट है, तो अगर यह पॉइंट भी है तो पॉइंट के बाद कितनी डिजिट आती है, स्क्वायर कर रहे हैं तो चार डिजिट आती, मगर यहाँ कितनी लिखी हुई है, आपने बोला तीन लिखी हुई है, तो आंसर चार डिजिट में होना चाहिए था, एक डिजिट वो खा गए, आपके साथ गेम कर रहे हैं। आपने बोला ओ, बात तो समझ में आई। अगली लाइन आपने क्या करनी है, आपने ये देखना है ये पिचहत्तर है, ये पच्चीस है, मतलब 25 का मल्टीपल होना चाहिए। कौन सा ऑप्शन 25 का मल्टीपल है? लास्ट दो डिजिट को देखते हैं हम, तो आपने बोला तीसरा और पहला ऑप्शन 25 का मल्टीपल है। इतनी बात समझ में आ गई? आपने बोला बिल्कुल सर, ये वाली कहानी तो हमें समझ में आ गई कि मल्टीप्लाई करके ऐसा होना है, ठीक है ना। फिर आपने दूसरी चीज क्या देखी, सिक्स का मल्टीपल होना चाहिए, और अब आपने इसे कैलकुलेट कर लेना है, इन दोनों में से एक आंसर हो जाएगा। हाँ ठीक है, 25 का मल्टीपल कौन सा है, तो आपने बोला एक पहला ऑप्शन है और एक तीसरा ऑप्शन है, इन दोनों में से एक आंसर होगा। अब कैलकुलेट करोगे ना तो आपका जो फोकस होगा इन दोनों में से एक होगा, हल्का सा कैलकुलेट करोगे एंड you will say कि ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। और एक और चीज आपने ये समझनी है कि इसमें सारी की सारी डिजिट ना सेम दी हुई थी। मैं ये कहना चाह रहा था कि थ्री का मल्टीपल होगा, मगर क्योंकि सारे ऑप्शन थ्री के मल्टीपल हो रहे हैं, थ्री के मल्टीपल हैं सारे के सारे, वही डिजिट यूज कर रहा है, तो हम नहीं कह पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर सकते थे, ठीक है। पिचहत्तर का मतलब नाइन का मल्टीपल होना चाहिए, नाइन के मल्टीपल सारे ही हैं, क्या कर लोगे मेरे प्यारे बच्चों। सिक्स का मल्टीपल होने के लिए थ्री का और उसका होना चाहिए, सारे ऑप्शन हो रहे हैं, तो ये दो ऑप्शंस आप इस तरह से बाहर कर सकते हैं, ये आंसर हो जाएगा। कैलकुलेशन हल्की सी है, समझ जाओगे। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला question, compound interest compounded annually दे रखा है तीस हजार रुपए पे नौ प्रतिशत वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज पर इतने रुपए है, चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है। यदि वार्षिक ब्याज संयोजित हो तो समयावधि बतानी है, कितने टाइम में इतना हो जा रहा है। तो आपने सीधे सीधे क्या करना है, पांच हजार छह सौ तैतालीस को तीस हजार से भाग कर लेना है, तीस हजार से भाग कर लेना है। आप बोलेंगे अरे सर क्या बेवकूफ़ों वाली बात कर रहे हो आप। मैं ये कह रहा हूं कि दो साल का इंटरेस्ट निकलेगा। आपने क्या किया, ये दो जीरो से दो जीरो काट दिए, तीन का पहाड़ा हर बच्चे को आता है, तीन से इसे भाग करो। ये जो इंटरेस्ट है ना, कितना परसेंट हो रहा है ये हम निकाल रहे हैं, तीन से भाग कर रहा हूं, तीन एकम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, एट वन आ जाएगा। आगे बात समझ में, दो है तो यहां पे लग जाएगा, मतलब 18.81% आ रहा है। अब एक चीज बताओ, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 9% है। दो साल के बाद ही तो 18.81% आता है। आपने बोला हाँ, तो आपने सीधे सीधे इसे आंसर कर देना है। क्यों, कब कर रहे हैं हम ये? क्योंकि हमें मालूम है कि 30 बोले तो 3 से डिवाइड करना आसान होगा, इसलिए हम ये कर रहे हैं। कुछ और अगर दिया हुआ होता, डिवाइड करने में दिक्कतें होती तो हम नहीं करते, तब हम स्क्वायर क्यूब देखते। मगर हमें क्योंकि 30 दिख रहा था तो 3 से डिवाइड करना आसान है, इसलिए हमने ये अप्रोच लगाई। ठीक है, बैक ऑफ द माइंड आपके क्या होना चाहिए ये भी आपको पूरी पूरी कोशिशें कर रहा हूं कि पता लगे। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर 10% और 22% की क्रमिक छूट के बाद इसे इतने रुपए में बेचा गया। ठीक है, तो अंकित मूल्य बताना है, मतलब कोई चीज सी की रही होगी, 10% का डिस्काउंट दे रहे हो, मतलब 90 में बेचोगे 100 की चीज को, ऐसे ही 88 में बेचोगे कितने की चीज को, 100 की चीज को, और वो चीज कितने में बिक जाती है, 9504 में बिक जाती है। ये हल्का सा कैलकुलेशन थी, 9 से अगर आप इसे डिवाइड करते, देखो करूंगा नहीं, बता रहा हूं, 9 एकम 9, 0 लगाया, 9 पंजे 45, 9 छके 54। अब 88 से सीधे इसे डिवाइड करो, 88 कम 88। अब 8 की टेबल में 6 कब आता है ये सोचो, 8 छके 48, 8 दूनी 16, 2, एक ही ऑप्शन है, पूरा कैलकुलेट किया ही नहीं मैंने, मेरे को आता भी नहीं है पूरा कैलकुलेशन, है ना। आ रही है बात समझ में, क्लियर हो रहा है? आप बोलेंगे बिल्कुल समझ में आ गया। ये समझना है, कैलकुलेशन नहीं करनी है, गधा नहीं बनना है। मेरा एक दोस्त था, उसने मुझे एक बार कहा था, वो बात ना दिल पे लगी बहुत, उसने कहा क्या गधे की तरह काम करता है, और वो दिल पे लगी। गधे की तरह मतलब कैलकुलेशन करना कि हमने दो नंबर मिले और कैलकुलेट करना शुरू कर दिया, नहीं, थोड़ा सा आपने स्मार्ट वर्क करना है, शेर की तरह काम करना है। शेर क्या करता है, पूरे 24 घंटे में 23 घंटे आराम करता है, एक घंटे गेम बदल देता है, स्मार्ट वर्क करता है, स्ट्रैटेजी, स्ट्रेंथ, अपनी स्ट्रेंथ पे काम करता है। अब शेर तो शेर है, आप पहले शेर बने, आपको पहले गधे की तरह काम करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, कॉन्सेप्ट समझने पड़ेंगे, उसके बाद आप इस अप्रोच को देखेंगे तो आपको अलग ही मजा आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, 40 प्रति वर्ष की दर से उधार दी गई एक निश्चित राशि पर एक वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज अर्धवार्षिक देय है और एक वर्ष के साधारण ब्याज के बीच का अंतर बताना है। क्वेश्चन समझ में आ गया। आपने कहा कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो दे रखा है वो 40% दे रखा है, मगर कह रहा है कि हाफ ईयरली बेसिस पे कंपाउंड करना है। हाफ ईयर का कितना हो जाएगा, 20% हो जाएगा। ठीक है, अब एक साल की बात कर रहे हैं तो आप कहोगे 20 percent plus twenty percent plus twenty into twenty ऐसे करते थे। वैसे तो मैं सीधे बता सकता था मगर नहीं बता रहा हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चे 44 परसेंट आ जाएगा। 44 परसेंट आ गया एक साल का। सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा? 40 परसेंट होगा। भैया इन दोनों का डिफरेंस कितना आ गया? चार परसेंट आ गया। चार परसेंट की वैल्यू कितनी हो गई? दो सौ हो गई। एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो गई? पचास हो गई। हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो गई? पांच हजार हो गई। है क्या ऑप्शन में? आपने बोला हाँ सर है। आई बात समझ में? टोटल चेंज लगता है कंपाउंड इंटरेस्ट के केस में, ये याद रखो। टोटल चेंज का फॉर्मूला क्या है? A plus B plus A B upon hundred, है ना। अगर आप इसे मेंटली कर सकते हैं तो अब तो कुछ दिक्कत है ही नहीं। तो आपने सीधे रखना था twenty plus twenty plus twenty into twenty upon hundred, twenty plus twenty forty और ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी फोर हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड करोगे फोर आ गया, चौवालीस परसेंट हो गया, चौवालीस परसेंट और चालीस परसेंट डिफरेंस आ गया चार परसेंट, चार परसेंट की वैल्यू दे रखी है दो सौ। आई बात समझ में? हमेशा ऐसा करेंगे? मैं कहूंगा नहीं, डिपेंड करेगा कि क्वेश्चन की डिमांड क्या है हमसे। दो साल का अगर डिफरेंस बोलेगा तो ये अप्रोच आप लगा सकते हैं, दो बार का, जैसे कि इस क्वेश्चन में कह रहा था। अगर तीन बार का कहता तो शायद मैं फॉर्मूले पे जाता, ठीक है। वो डिपेंड करेगा कि वैल्यूज क्या है, है ना। यहाँ दो सौ था जो कि आसानी से कट रहा था चार से, है ना, इसलिए हम ये कर रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक विक्रेता ने तीन सौ रुपए में बीस सेब खरीदे और तीन सौ रुपए में पंद्रह सेब बेच दिए। भैया बीस खरीदे मतलब एक कितने का पड़ गया? तीन सौ बटे बीस, ये तो दिमाग में कर सकते हो ना, पंद्रह रुपए आ गया। और बेच कितने का रहा है? तीन सौ पंद्रह किलो बेच दे रहा है, बीस रुपए का एक बेच दे रहा है, कितने का फायदा हो रहा है? आप बोलेंगे पांच रुपए का फायदा हो रहा है, पांच रुपए का। मगर आपको कितने का प्रॉफिट चाहिए? क्वेश्चन में कह रहा है तीन सौ रुपए का लाभ कमाना है, इस पांच को तीन सौ बनाना है, किससे मल्टीप्लाई करूं? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, आप बोलेंगे साठ से कर लो। आई बात समझ में? मेंटली कैलकुलेट हो जाएगा, ये आसान क्वेश्चन है, कर पाओगे, जल्दी करना है, एक दो सेकंड में उड़ा देने वाला सवाल है। अगला क्वेश्चन देखिए, scooter value was reduced by twenty percent, बीस परसेंट कम हो रहा है, इसकी कीमत इतनी है, मूल कीमत कितनी थी? बीस परसेंट कम हो रहा है मतलब दिमाग में सोच लो सौ की चीज थी तो अस्सी में खरीद ले रहे हो, मतलब अस्सी की वैल्यू दी हुई है। किसकी वैल्यू दी हुई है? आप बोलेंगे अस्सी की। अस्सी मतलब कोई चीज सौ की थी, कितने में पड़ी आपको? अस्सी में पड़ी। अस्सी की वैल्यू कितनी दे रखी है? इतनी दे रखी है। अस्सी से ये कट जाता है, नौ बार कट जाता है, सौ की वैल्यू नाइन के मल्टीपल में आएगी, एक ही ऑप्शन है, ये हो गया आंसर, कहानी खत्म थी, इसमें ज्यादा सोचना ही नहीं था, वैल्यू दी हुई थी, कैलकुलेट करना था, and you will have your answer. Average के इस तरह के क्वेश्चन देख के बच्चे डर जाते हैं, डरने की कोई बात नहीं है। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, एक क्रिकेट टीम के ग्यारह खिलाड़ी हैं, ग्यारह लोग दे रखे हैं, उनके औसत क्या है, ये स्कोर दे रखा है, इतना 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 दे रखा है, औसत स्कोर बताना है। तो क्या करना है, सबको जोड़ना है। जोड़ने में आत्मा कांपती है, ऐसे जोड़ो, देखो इसे दस लो, दस बीस और पचास सत्तर, सत्तर और तीस सौ, एक सौ तीस, एक सौ पचास, दो सौ।
दो सौ दस, दो सौ तीस और सत्तर, तीन सौ। आगे बात समझ में। अब ये दो को नहीं लिया था हमने, इसे दो को ऐड करना है। अभी तक हमारा सम कितना आ गया, तीन सौ आ गया। ऐसे जोड़ पाओगे, सीखना है, नहीं जोड़ पाते सीखो। बारह को दस की तरह ट्रीट करो, नौ को दस की तरह ट्रीट करो, बावन को पचास की तरह ट्रीट करो, तीन सौ आ गया। अब ये दो जोड़ा, दो दो चार, दो छः, दस, दस हो गया, दो बारह और छः सोलह और छः, सोलह और छः जोड़ोगे, सोलह और छः हो गए बाईस, बाईस और सात, बाईस और सात जैसे ही आपने जोड़ा उनतीस हो रहा है, उनतीस, और यहाँ एक जोड़ा था उनतीस, मेरे ख्याल से उनतीस हो गया। फिर से जोड़ लेते हैं, तीन सौ तीस तो ये हो गया, दो दो चार और दो छः, चार दस, दस और दो, दस और दो बारह, बारह और छः अट्ठारह, अट्ठारह और छः चौबीस, हाँ यहाँ गड़बड़ की थी मैंने, चौबीस, चौबीस और सात इकतीस। अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा जोड़ा हुआ था, इकतीस हो रहा है ना, तो तीस हो जाएगा, तीन सौ तीस हो गया। जोड़ना कितना आसान हुआ आपके लिए, आराम से करने की कोशिश कर रहा हूँ, इस वजह से मेरा गड़बड़ हो जाता है। तीन सौ तीस हो गया, तीन सौ तीस को किससे डिवाइड करना है, ग्यारह से डिवाइड करो, कितना आंसर आ गया, तीस आ गया जी। क्लियर हुआ, जोड़ना आसान है, ज़्यादा लिखने की इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखो भैया, कैलकुलेट करना है। क्या कैलकुलेट करना है, हमेशा मेंसुरेशन के क्वेश्चन में ये पढ़ा करो, आयतन किसका, सिलेंडर का आयतन। Calculate the volume of the cylinder, क्या होता है, आपने बोला पाई आर स्क्वायर एच होता है जी। मैंने कहा ओके, पाई की वैल्यू कितनी होती है, बाईस बटे सात। वैसे तो आप डायरेक्टली क्या कह सकते हो, ग्यारह का मल्टीपल होगा, ये सोचने की जरूरत ही नहीं है, सीधे ग्यारह का मल्टीपल देखो, मगर फिर भी लिख लेते हैं, लिख लेते हैं, समझाने के लिए लिख रहा हूं ताकि किसी बच्चे को ये ना लगे कि यार ये मास्टर तो कर ही नहीं रहा कुछ, सीधा आंसर बता दे रहा है ना, थोड़ा सा टाइम लगा रहा हूं इसलिए नाराज मत होना। अब आपने देखा कि हाँ सात से ये वाला कटेगा, अट्ठाईस, अट्ठाईस लिख देता हूँ, अट्ठाईस स्क्वायर को चार बार, ग्यारह का मल्टीपल आएगा कि नहीं आएगा, आप बोल रहे हो हाँ आएगा, दिख रहा है आएगा। ग्यारह का मल्टीपल सबसे पहले चेक करो, करना ही करना है, करूं कैसे करते हैं, आठ और तीन कितने हो गए, ग्यारह हो गए। यहां देखोगे दो और पांच कितने हो गए, सात हो गए। ग्यारह में से सात गया, ग्यारह का मल्टीपल नहीं आता। फिर इस वाले को जोड़ रहा हूं, पांच और पांच दस, पांच और आठ तेरह और तीन, तेरह और तीन सोलह, सोलह में से दस गया, नहीं होता। ग्यारह या ग्यारह का मल्टीपल आना चाहिए, घटा करके दोनों का डिफरेंस। फिर यहां देखा चार और छह दस, यहां देखा ग्यारह और दो तेरह, तेरह में से दस घटाऊंगा नहीं हो रहा। इकलौता यही बचा है, क्या चेक करूं क्या, बोलोगे कर लो, कर लेते हैं। वैसे तो यही आंसर है, चौथा आंसर हो जाएगा one three seven nine eight seven. समझो आठ आठ सोलह, बारह और चार सोलह, सोलह में से सोलह घटाया जीरो आ गया, जो कि ग्यारह से विभाजित हो जाता है, तो ग्यारह का मल्टीपल एक ही है। कैलकुलेट नहीं करवाएगा, अगर करवा भी रहा है तो कुछ और करने की कोशिशें आपने करनी है। Got it. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है। मोहन और सोहन दो लोग हैं, एक ही स्थान से आठ किलोमीटर और नौ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक ही दिशा में जा रहे हैं, है ना, हिंदी में नहीं आया है, एक ही स्थान से एक ही दिशा में, एक ही दिशा में, हिंदी में नहीं आया तो हमने लिख दिया एक ही दिशा में आठ किलोमीटर प्रति जा रहे हैं। यदि मोहन और सोहन एक ही दिशा में आज आगे आगे जा रहे हैं तो भैया एक आठ की स्पीड से जा रहा है आठ किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा नौ किलोमीटर प्रति घंटा, नाइन पॉइंट सॉरी नौ किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से जा रहा है। दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं, मतलब उनके बीच में एक घंटे में एक किलोमीटर का डिफरेंस होगा। आप बोलेंगे बिल्कुल, कितने घंटे में पूछ रहा है, 4.5 घंटे में कितने घंटे कितने किलोमीटर का डिफरेंस होगा। आप बोलेंगे एक घंटे में एक ही का है तो 4.5 किलोमीटर में घंटे में 4.5 किलोमीटर का ही होगा। बस इतना सा सवाल था। इसी क्वेश्चन में क्या था, विपरीत दिशा में जा रहे हैं तो आठ इधर जाता, नौ इधर जाता, आठ और नौ, भैया एक घंटे में ये आठ चल गया, ये नौ चल गया, उनके बीच की दूरी कितनी आ गई, आपने बोला सत्रह। 4.5 घंटे में कितनी आएगी, 4.5 से मल्टीप्लाई कर देते, ये आपका आंसर आया था। एक सवाल में दो दो सवाल, दो दो कॉन्सेप्ट बताने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आपका कभी गड़बड़ ना हो जाए। टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है, प्यार से पढ़ो पहले हमेशा। पहला आदमी कपिल है, दूसरा आदमी मोहन है और तीसरा आदमी राजू है। यही कह रहा है अट्ठारह, छत्तीस और चौवन दिनों में कर सकते हैं। उन्होंने एक काम शुरू किया, काम लिख लेते हैं अट्ठारह, छत्तीस और चौवन। ये कॉन्सेप्ट तो सबको ही आता है। आपने कहा इनका एलसीएम लेंगे, मैंने कहा 108 आ गया। कैसे निकालते हैं, सबसे बड़ा नंबर चौवन, उसका पहाड़ा पढ़ो, चौवन एकम चौवन, छत्तीस के पहाड़े में चौवन नहीं आता, चौवन दूनी एक सौ आठ, अट्ठारह छके एक सौ आठ होता है, छत्तीस तिया एक सौ आठ होता है, चौवन दूनी एक सौ आठ होता है। ठीक है जी, यहां तक क्वेश्चन होने के बाद आगे की कहानी पढ़ते हैं। उन्होंने एक साथ काम शुरू किया, लेकिन मोहन ने, मोहन ये आठ दिन पहले जा रहा है ये आदमी, और राजू ने काम पूरा होने से छह दिन पहले जा रहा है ये आदमी। दोनों आदमी पहले जा रहे हैं, जो पहले जा रहे हैं उन्हें जाने मत दो, आपकी जो मोहब्बत है ना उसे जाने मत दो, ये याद रखना। कितने दिन पहले जा रही है, आठ दिन पहले जा रही है या जा रहा है, तो आठ दिन पहले जा रहा है या जा रही है उसे जाने मत दो। उसे बोलो आठ दिन पहले जा रही है या जा रहे हो तो आठ दिन का काम करके जाओ। आठ दिन का काम देते हैं तुम्हें, एक दिन में तीन काम करते हैं तो आठ दिन का कितना हो गया, चौबीस काम उनके लिए जोड़ दो टोटल वर्क में। अब उनके पास काम है, वो छोड़ के नहीं जा पाएंगे। ऐसे ही राजू देखो छह दिन पहले जा रहा था, एक दिन में बारह करता है तो एक दिन में दो करता है तो टोटल बारह काम करेगा, दे दिया आपने उसे इतना काम। ठीक है, अब टोटल अगर आप देखेंगे आठ दो दस और चार आठ और दो दस और आठ तीन चौबीस ही होता है, हाँ आठ और दो दस और चार चौदह आ गया, ये देखोगे तीन और एक चार आ गया, और ये आ गया one forty four, one forty four आ गया। मैंने कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं की है, हम्म हम्म ठीक है, वन फोर्टी फोर आ गया। अब आपने क्या किया, तीनों मिलके उस काम को कितने दिन में करेंगे, तीनों को अगर देखोगे तो कितने दिन लग रहे हैं भैया, आपने कहा छः तीन, हाँ छः तीन, हाँ इससे आप डिवाइड कर लें, कितना हो रहा है, ग्यारह हो रहा है। वन फोर्टी फोर को ग्यारह से डिवाइड करोगे तो ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह तिया, आपने बोला हाँ ग्यारह तिया तैतीस हो जाता है, चौंतीस आ रहा है, तो लगभग तेरह दिन में काम हो जाएगा। कितने दिन में काम हो जाएगा, तेरह दिन में काम हो जाएगा। अनुमानित समय ही पूछ रहा है, एक बार चेक कर लेना कि मैंने ऐड सही किया है या नहीं किया है, अगर नहीं किया है तो चेक कर लेना। इस तरह से एक क्वेश्चन हो जाना था, जो जा रहा है उसे जाने मत दो। अगला क्वेश्चन देखिए जी, the cost of washing machine is इतना, the cost was first increase by twenty percent, later on it is reduce by twenty percent. पहले कीमत बढ़ाई गई फिर कम की गई, सक्सेसिव चेंज लग रहा है, क्रमागत चेंज हो रहा है। तो क्या करना है, twenty plus twenty minus twenty minus twenty into twenty upon hundred, total change का फॉर्मूला लगाओगे तो आप कहोगे चार परसेंट का डिक्रीज हो रहा है। लिखूंगा तो लिख लेता हूं भैया twenty minus twenty minus twenty into twenty upon hundred, इस तरह से मैंने लिखा, ये दोनों कट गए, मतलब मेरे को सही सीधे सीधे चार परसेंट का डिक्रीज मिल रहा है। जो पच्चीस हजार पहले कीमत थी उसे मैं चार परसेंट कम करूंगा, पच्चीस हजार का एक परसेंट ढाई सौ होता है, चार परसेंट हजार हो गया, पच्चीस हजार में से हजार रुपए कम करूंगा तो कितनी पड़ जाएगी कीमत, चौबीस हजार की कीमत अब वॉशिंग मशीन की है। इतना सा अगर आप काम कर लेते, क्यों कर पाए भैया, हमने टोटल चेंज क्यों लगाया, क्योंकि ट्वेंटी और ट्वेंटी दोनों नंबर बहुत ही कोई फ्रैक्शन में नहीं जा रहा, कोई पॉइंट में नहीं जा रहा, तो इसे इस तरह से ले लो ना यार। तुम अस्सी अस्सी लेके कर रहे हो इसे तो टाइम लग रहा है, फिर तुम बोल रहे हो सर इस क्वेश्चन में टाइम लगा, नहीं लगना था। कह रहा है फोर्थ प्रोपोर्शन, अब ये दिख रहा है सात से चार हो रहा है, तो सात फिर क्या होगा, चार हो जाएगा जी। चार वाला केवल एक ही ऑप्शन है, कुछ नहीं करना था क्वेश्चन में, आगे बढ़ जाना था। फोर्थ प्रोपोर्शन, यहाँ पे तो कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत ही नहीं थी, है ना। वैसे भी हमने फॉर्मूला पढ़ा था बी सी अपॉन ए, तो चार गुणा के सात बटे सात, चार ही आंसर आ रहा है, B C upon A fourth proportion का। मगर हमें दिख रहा है सात से चार हो रहा है, तो फिर पूछ रहा है सात से कहाँ होगा, चार ही होगा भैया। अगर आपसे पूछा जाए आपके पिताजी कौन है, आप अपने पिताजी का नाम लोगे, दोबारा पूछें पिताजी का नाम कौन है, वही है। कितनी भी बार पूछोगे नाम बदल थोड़ी ना जाएगा, वही रहेगा। तो इसमें भी सात से चार हो रहा है, सात से चार हो रहा है, फोर्थ प्रोपोर्शन वही हो जाएगा। अगला देखो, कह रहा है कि भैया एक सौ बीस रुपए किलो वाले और एक सौ पचपन रुपए किलो वाले चावल को मिलाया गया और एक सौ पैंतीस रुपए किलो वाले बनाए, तो जब भी मिला रहे होते हैं एक सौ पचपन, इनके बीच का बनेगा हमेशा। आपने बोला ठीक है, एलिगेशन लगाओ, इन दोनों का डिफरेंस किया पंद्रह, इन दोनों का डिफरेंस करो बीस आया, अनुपात देखो चार अनुपात तीन आ गया, डायरेक्टली कह पाते चार रेशियो तीन होगा। ठीक है, कितना टाइम लगना था? आप बोल रहे हैं अरे सर दो सेकंड भी नहीं लग रहे इसमें, तो नहीं लगेंगे, ऐसे करोगे नहीं लगेगा। ये क्वेश्चन बहुत आ रहा है। बीस परसेंट बढ़ा दी गई, कितनी छूट देनी चाहिए? बढ़ाई गई, पहली लाइन ही पढ़ो, बीस परसेंट बढ़ा दी गई तो बीस बढ़ाई गई तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस, सौ में बढ़ा करके लिख देना है, एक बटे छः आ गया, एक बटे छः का मतलब होता है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स या पचास बाई तीन परसेंट कह लो, सीधे सीधे वही है, है ना। सौ को सौ से छः को डिवाइड करोगे पचास बाई तीन ही आएगा, दो से काट लो, दो तीन छः, दो से इसे भी काट लो, पचास आ गया। परसेंटेज में भिन्न को प्रतिशत में बदलते हैं, गुणा सौ किया हमने, है ना, आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में। अगला क्वेश्चन देखिए, HCF of two number is six, LCM ये दे रखा, पहला नंबर दे रखा है और दूसरा नंबर पूछ रहे हैं, तो आपको पता है एक छोटा सा फॉर्मूला है, HCF into LCM equal to first number into second number. आपने बोला ठीक है, एचसीएफ और एलसीएम दे रखा है तो उनका प्रोडक्ट करेंगे, ऐसे ही आएगा। आपने बोला ठीक है जी, और उसे पहले नंबर से भाग कर देंगे फोर टू वन नाइन एट से, तो हमारा सेकंड नंबर आ जाएगा। मैंने कहा हाँ। अब आपने बोला सर ये कैलकुलेट करने में ना आपकी प्राण निकल जाएंगे। मैंने कहा हाँ निकलने दो, निकलते हैं तो निकलने दो। मैं क्या करूंगा, इस छह से इसे डिवाइड कर देता हूं, छह सते बयालीस, जीरो, छह तिया अट्ठारह, तीन सौ। अब मैं ये सोचूंगा इस तीन से अगर इस छह को मैं डिवाइड करूं तो कब आता है आठ, तीन के पहाड़े में, तीन छक्के अट्ठारह, छह बार में आता है, और लास्ट में जीरो भी है, तो जीरो वाले दो ऑप्शन है, उनसे पहले छह आना चाहिए, केवल एक ही ऑप्शन में है, तो ये आंसर हो जाएगा। पूरा कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। जब भी आपको मौका मिले कैलकुलेशन ना करने का, आप इस तरह से कर सकते हैं। Got it. अब इतना बड़ा सा नंबर लग रहा था तो हो सकता है कुछ कटे कुछ ना कटे, तो ज़्यादा हमने इस पर ध्यान नहीं दिया। आगे बात समझ में, तो हल्का हल्का करते भी रहो ताकि वार्म अप रहे, पेपर में ऐसे ना लगे कतई हवा में उड़ा दिया। ठीक है, वैसे उड़ाओगे तुम हवा में। और कमेंट ज़रूर करना जो भी कोई क्वेश्चन आपको पसंद आया, आपने कहना है कि सोलवा मैं ऐसे नहीं करता था ऐसे ही करता था, तो मेरे को अच्छा लगता है कि हाँ मैं और अच्छे तरीके मेथड ढूंढने की, करने की, रिसर्च करने की कोशिशें करता हूँ। फिर उन्होंने कहा एक कंप्यूटर को छब्बीस हज़ार में बेचकर एक आदमी को चार परसेंट का लाभ हो रहा है। चार परसेंट का लाभ हो रहा है मतलब सौ की चीज़ को कितने में बेच रहे हैं, एक सौ चार में बेच रहे हैं। एक तरीका तो ये हो गया, सौ की चीज़ को एक सौ चार पे बेच रहे हो। थोड़ा सा दोनों को अगर चार से काटोगे तो ये पच्चीस आ गया, और ये 26 आ गया। आपने बोला अरे 26 बेच रहा है, 26 सेलिंग प्राइस 26 को ये 26,000 लिख रहा है, क्यों काटा सर आपने? आप हमेशा काटते तो नहीं हो, क्योंकि मुझे 26 दिख रहा था, मुझे पता है कि कट के 26 बनेगा, इसलिए काट दिया। मतलब जो मेरा कॉस्ट प्राइस है वो 25,000 है। अब 25,000 की चीज को कितने में बेच रहा है? 19,000 में बेच रहा है। कितने का लॉस हो रहा है? 6,000 का लॉस हो रहा है। कितने रुपए लगे 25 को? तो गुणा के 100 करूंगा, 25 चौके 100, 24% आंसर आना था। इस तरह से सवाल हो जाना था। हार्डली एक लाइन दो लाइन में क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, बस आपको अप्रोच सही रखनी है, दिमाग ठंडा रखना है। हाँ ठीक है, 18वां ही है, 17वां छूट गया, कोई नहीं, 17वां लास्ट में आ रहा होगा। रमेश और नरेश स्टार्ट, हाँ रमेश और नरेश एक बिंदु से आ, इतने मीटर लंबे वृत्ताकार, कल भी हमने इस तरह का क्वेश्चन किया था, आज फिर से आ गया। इसकी जो लंबाई दे रखी है फील्ड की, जैसे आप 1600 मीटर का करते हो ना, ये 1920 मीटर का फील्ड है, ट्रैक है, एक ही दिशा में जा रहे हैं दोनों, एक ही दिशा में जा रहे हैं। ये 40 की स्पीड से जा रहा है, दूसरा आदमी 64 की स्पीड से जा रहा है। कल हमने पढ़ा था कि भैया इसमें से 40 घटाओ, इसमें से भी 40 घटाओ। क्यों घटा रहे हैं? क्योंकि इसे जीरो कर दे रहे हैं। ये रुक गया ये वाला आदमी, अब कौन चलेगा? केवल ये वाला आदमी चलेगा। और किस स्पीड से चलेगा? 24 की स्पीड से चलेगा, ऐसे घूम के आएगा ये और यहाँ पे आके इससे मिल लेगा। तो 24 की स्पीड से 1920 मीटर चलने में कितना टाइम लगेगा? 24 से इसे काटोगे और 60 आंसर आ जाएगा। ठीक है, आगे बात समझ में। अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे होते तो दोनों को जोड़ते 104 से, फिर 1920 को डिवाइड करते। ये याद रखना है, बार बार आ रहा है ये सवाल। अगला है, समीरन और गरिमा ने मिलकर एक काम 8 दिन में किया। समीरन स्वतंत्र रूप से कार्य करते हुए उसे कार्य को 10 दिन में कर दिया। अब एक चीज समझो, अगर भैया दो लोग दे रखे हैं, दोनों का मिला के टाइम दे रखा है 8 घंटे, तो आपने लिया 8, दूसरे का अकेले वाले का टाइम दे रखा है 10, अपॉन दोनों का डिफरेंस करो, दो, दो से इसे काटो, 40 आंसर आ गया। एक चीज बताओ, अरे भैया दो लोग होते ए और बी, अलग अलग टाइम लेते, ए ए टाइम लेता, बी बी टाइम लेता, दोनों मिला के काम करते, तो सीधे ये फॉर्मूला होता है कि नहीं होता? A B upon A plus B, आपने बोला हाँ होता है। अब दूसरा सवाल यह है कि ए का अकेले का, और मान लो कि बोथ है, दोनों मिला के बोथ इतना टाइम लेते हैं, तो आप क्या करें, दोनों का प्रोडक्ट करना है ए इंटू बोथ, जैसे कि हमने इस क्वेश्चन में किया ए इंटू बोथ, और दोनों का डिफरेंस ए माइनस बोथ, ये तो ये क्या निकल जाएगा, ये बी वाले का टाइम निकल जाएगा जो कि हमने इस क्वेश्चन में किया। तो ये शॉर्टकट आपके लिए आज, अगर आपको नहीं पता है तो इस तरह से आप कर सकते थे। दो लोगों में अप्लाई होता है, दो लोगों में कर लो, मिला के टाइम दे रखा था, अकेले का एक का टाइम दे रखा था, दूसरे का टाइम पूछ रहे हैं, तो इस तरह से कर लो। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बीस। हाँ बहुत प्यारा सा सवाल है। बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न बड़ी है? तीन बटे पाँच, एक बटे पाँच कितना होता है? बीस होता है, तो ये साठ परसेंट हो गया कि नहीं हो गया? आपने बोला अरे साठ परसेंट हो गया, ये सत्तर परसेंट हो गया। ये देखोगे बीस पाँच तेरह पंजे पैंसठ, आपने बोला ये पैंसठ हो रहा है, सबसे बड़ी भिन्न अभी तक तो यही आ रही है। आपने बोला इससे भी कंपेयर कर लो, सात बटे दस और ग्यारह बटे पंद्रह। आप क्या करो, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो अगर नहीं आता है समझ में तो। पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच होता है, ग्यारह दशंकी एक सौ दस होता है। कौन सा बड़ा है? आपने बोला यही बड़ा है, यही आंसर हो जाएगा। बस ग्यारह बटे पंद्रह आंसर हो जाएगा। आगे बात समझ में। अगला क्वेश्चन देखो भैया, last question of the day. बहुत ही प्यारा सा सेशन था, चीजें I hope आपको समझ में आई हो। The highest common factor and the least common multiple of ये नंबर, ठीक है। बोले तो एचसीएफ पूछ रहा है, हिंदी भी पता होनी चाहिए, एचसीएफ पूछ रहा है और एलसीएम पूछ रहा है, ठीक है। एचसीएफ पे बात करते हैं, हमें मालूम है छत्तीस और बहत्तर में से एक होगा, आपने बोला हाँ इन्हीं में से एक होगा। एचसीएफ निकालने का तरीका ये होता है कि सबसे कम जहां से डिफरेंस आ रहा हो, जैसे इन दोनों का डिफरेंस करोगे तो कितना आ रहा है, आपने बोला बहत्तर आ रहा है, सबसे कम डिफरेंस इन दोनों का आ रहा है। बहत्तर का मतलब हो गया नाइन इंटू एट, तो चेक कर लो नाइन और एट से ये सारे नंबर डिवाइड हो रहे हैं, नाइन से होता है, नाइन से होता है, नाइन से होता है, एट से भी करो, आठ से भी चेक कर लो, आठ से करना है तो ये इवन नंबर है, ये हो रहा है, ये इवन नंबर है तो ये हो रहा है, ये ऑड नंबर है, चार जोड़ेंगे हाँ हो रहा है, दोनों से हो रहा है, तो बहत्तर हो गया जी। बहत्तर वाले दो ऑप्शन है। एलसीएम निकालने का तरीका क्या है, इनके फैक्टर करो, 432 के फैक्टर करो, नंबर थोड़े बड़े हो रहे हैं इसलिए फैक्टर कर रहा हूं मैं। 432 के दो दूनी चार, दो एकम दो, दो छके बारह, दो से फिर ये काटा 108, दो से फिर से काट लिया चौवन, दो से फिर से काट लिया सत्ताईस, सत्ताईस को लिखूंगा तो मैं यहाँ लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। 432 के मैंने फैक्टर लिख दिए, दो की पावर चार गुणा गए तीन की पावर तीन। ऐसे ही मैं फिर किसके फैक्टर कर रहा हूँ, 648 के फैक्टर कर रहा हूँ। इसे भी दो से कर लो, दो तीन छः, दो दूनी चार, दो चकू आठ, दो एकम दो, दो छके बारह, दो दूनी चार, फिर दो से अठे सोलह, दो एकम दो। अब ये इक्यासी आ गया, इक्यासी जैसी है मेरे को दिखता है कि तीन की पावर कितनी होती है, चार होती है ये, एन टू, दो की पावर तीन है। आपने बोला ठीक है, कितना था ये, 648 था। एक प्यारा सा कॉन्सेप्ट बताऊंगा। फिर आप देखिए सात सौ, पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर वैसे मेरे को मालूम है कि चौबीस का स्क्वायर होता है, चौबीस को क्या लिखूंगा मैं, दो का स्क्वायर इंटू तीन, चार तिया बारह, तो यहाँ तीन ले लेता हूँ, आठ तिया चौबीस, हाँ स्क्वायर कर रहे हैं मतलब इसको मैं लिखूंगा दो की पावर कितनी, छः।
गुणा गए तीन की पावर दो। अब एलसीएम जब आपको लेना होता है, आपने बोला आपने फैक्टर कर दिए तो सीधे एचसीएफ भी यहीं से बता देते हैं, कर लेंगे कर लेंगे, घबराओ नहीं। एलसीएम जब हम यहाँ पर देख रहे हैं तो एलसीएम में आप क्या देखें, एक तो दो ही फैक्टर हैं, दो है और तीन है, उनकी मैक्सिमम पावर लो। मैक्सिमम बोले तो टू की पावर सिक्स ले लो, थ्री की देखो जी कहाँ पे कितनी है, चार है। अगर एचसीएफ बताना होता, एचसीएफ बताना होता तो आप देखते कॉमन फैक्टर दो और तीन है। दो की जो मिनिमम पावर है किसी में भी, यहाँ पे तीन है, तीन की देखोगे दो है, आपने बोला ये आठ है ये नौ है, बिल्कुल सही हो रहा है सर। अब दो की पावर छह कितनी होती है, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ, चौंसठ की मल्टीप्लाई करनी है तीन की पावर चार, बोले तो इक्यासी से यूनिट डिजिट पे आएगा चार, तो यही ऑप्शन हो जाएगा। I hope समझ में आ गया हो। लास्ट क्वेश्चन था आज का, लास्ट क्वेश्चन था, कॉन्सेप्ट भी समझाना था इसलिए फैक्टर की है एचसीएफ एलसीएम का, है ना। दोनों मेथड हमने अप्लाई कर लिए, फैक्टर में और जल्दी भी कर सकता था, मगर आपने क्या करना है, समझना है कि ये कॉन्सेप्ट पूछा जा रहा है एचसीएफ एलसीएम का, तो इस तरह से करना है। अगर आपको हमारा ये सेशन पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर तो करना ही है आपने, साथ में जो भी क्वेश्चन की आपको टेक्निक सबसे ज्यादा पसंद आई उस क्वेश्चन को कमेंट करना है कि सर ये वाला मेथड नहीं आता था मुझे, ये मेरे को करवाना है। तो उस तरह के फिर और क्वेश्चंस भी मैं लाने की कोशिश करूंगा, है ना। तो कल फिर मिलेंगे इसी तरह के और क्वेश्चंस के साथ और पेपर के साथ। बने रहिए Pathshala Rishikesh के साथ। Thank you very much, have a nice day.